अचार तो आपने बहुत सारे ट्राई किए होंगे। एक बार ये अचार की रेसिपी ट्राई करके देखिए, फॉलो करके देखिए, आप इस अचार के फ़ैन हो जाएँगे। गारंटी है इस बात की। हेलो दोस्तों, आज हम शेयर करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा फ्रेश लाल मिर्च का अचार। रेसिपी अच्छी लग जाए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आइए बनाना देखते हैं ताज़ी लाल मिर्चों का अचार। लाल मिर्च का अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम के करीब ये फ्रेश लाल मिर्च ले ली है। ये साइज़ में काफ़ी बड़ी होती हैं और ना ही ज़्यादा मोटी और ना ही ज़्यादा पतली होती हैं। ये मिर्चियों की खासियत ये होती है कि ये खाने में स्वादिष्ट और तीखी कम होती हैं। यदि आपको तीखा अचार पसंद है तो इसकी काफ़ी सारी वैरायटीज़ हमारे चैनल पे हैं। आप बस कमेंट में येस लिखिएगा, हम आपको लिंक्स प्रोवाइड कर देंगे। इन मिर्चियों को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और सुखा लिया है। या तो आप इन्हें पोंछ लें किसी कपड़े या फिर टिश्यू पेपर में। अब इन मिर्चियों को हम काटेंगे तो इनको आप लंबाई में भी कट कर सकते हैं या फिर इनमें चीरा लगाकर मसाला भर सकते हैं या फिर इन्हें मेरी तरीके से ऐसे सीज़र ले लें और इनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें ताकि आप हर बाइट के साथ इनका एक टुकड़ा एंजॉय कर सकें। यदि आपको मोटी भरवा लाल मिर्चों का अचार चाहिए तो आप कमेंट में येस लिखिएगा, हम आपको उन सभी मिर्चियों के अचार के रेसिपीज़ शेयर कर देंगे। यहाँ पर इनके डंठल आपने अलग कर देने हैं। मिर्चियाँ कट कर तैयार हैं। कटी हुई लाल मिर्चियों को हम एक मिक्सिंग बोल में शिफ्ट कर लेंगे और इनके अंदर ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। दोस्तों ये सीन शूट करने में मिस हो गया है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगी। अब इसके अंदर एक बड़ा चम्मच सफ़ेद सिरका ऐड करेंगे और जल्दी से मिक्स कर लेंगे। इन सभी मिर्चियों के अंदर नमक और सिरके का फ्लेवर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए तो इसके लिए हम इन्हें थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे मैरिनेट होने के लिए, ताकि ये मिर्चियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने और ये मैरिनेट हो जाएंगी तो इनके अंदर किसी भी तरह का फंगस नहीं लगेगा। इसे ढककर छोड़ेंगे तब तक इनके मसाले देख लेते हैं। एक छोटा सा पैन लेंगे, इसके अंदर एक बड़ा चम्मच सौंफ ऐड करेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी दाना ऐड कर लेंगे, एक अठाई छोटी चम्मच अजवाइन और थोड़ी सी कलौंजी यानी कि मंगरेल ऐड है इसके अंदर। गैस की आंच को चालू कर लेंगे और आंच को कम रखेंगे और इन मसालों को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इनमें से नमी ना निकल जाए या फिर इनका कलर ना चेंज हो जाए या फिर इनमें से बहुत अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए। इधर ये मसालों का कलर चेंज हो चुका है और इन मसालों की नमी भी निकल चुकी है। अब गैस की आंच को बंद कर देंगे और इसके अंदर एक बड़ा चम्मच राई ऐड कर लेंगे। ये रेड वाली मस्टर्ड सीड्स है जो बहुत ही छोटी होती है, बारीक होती है। इसका एक बड़ा चम्मच ऐड करना है और इसे भी पैन गरम है तो इसी के अंदर इसका मॉइस्चर भी हम ख़त्म कर लेंगे। इससे हमारे मसाले बहुत ही टेस्टी लगेंगे और अचार हमारा जल्दी ख़राब भी नहीं होता।
मिक्सर ग्राइंडर जार के अंदर ये मसाले शिफ्ट करेंगे। जब ये ठंडे हो जाएँ उसके बाद इन्हें दरदरा पीस लेंगे। मसाले हमारे दरदरे पिस चुके हैं। इधर हमारी मिर्चियाँ भी मैरिनेट हो चुकी हैं। ग्राइंड किए हुए मसाले ऐड कर लेंगे और इन मिर्चियों के अचार का टेस्ट अच्छा डेवलप करने के लिए काला नमक ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार या फिर आधी छोटी चम्मच के करीब। हींग ऐड कर लेंगे एक अट्ठाईस छोटा चम्मच। एक अट्ठाईस छोटी चम्मच के करीब निजला सीड्स ऐड करेंगे, यानी कि कलौंजी। और अब हम इसके अंदर आमचूर पाउडर ऐड कर लेंगे एक बड़ा चम्मच। ये ड्राई मैंगो पाउडर से अचार को बहुत ही अच्छी खटास मिलेगी, अचार के मसालों को बॉडी मिलेगी और आपके अचार के अंदर एक अलग ही टेस्ट डेवलप होगा। अब इसके अंदर हम तेल ऐड कर लेंगे। ये मस्टर्ड ऑयल है, सरसों का तेल है। इसके अंदर ठस होती है, तीखा फ्लेवर होता है। इसे गर्म करके हम इस ठस को निकाल देंगे। धुआं उठने तक गर्म करेंगे। उसके बाद गरम गरम तेल हम अचार के अंदर ऐड कर लेंगे। आप अचार के अंदर कच्चा रॉ तेल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गरम तेल ऐड कर देने से अचार का टेस्ट एक अलग ही लेवल पे चला जाता है। यानी कि अचार में एक तड़का सा लग जाता है, जिससे अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे, जो भी बर्तन आप अचार बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर अचार स्टोर करने के लिए जो भी आप जार इस्तेमाल करते हैं, ये सभी सूखे यानी कि ड्राई होने चाहिए ताकि आप अचार लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व कर सकें। अचार आपका ख़राब नहीं होगा जल्दी यदि आप ये सारी चीज़ें ध्यान में रखकर अचार बनाएंगे। अब अगर आप अचार की शक्ल पे जाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग दिख रहा है और टेस्ट तो आप पूछिए नहीं, जब आप इन्हें ट्राई करेंगे तो आपको यकीनन ये अचार बहुत पसंद आएगा। अब हम इस अचार के अंदर एक चम्मच के करीब प्रिजर्वेटिव यानी कि विनेगर और ऐड कर लेंगे ताकि ये अचार लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व कर सकें आप। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात, अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है जब आप ये वाइट विनेगर ऐड करते हैं। अच्छा, वाइट विनेगर की अगर आपको रेसिपी चाहिए ना तो आप कमेंट में वाइट विनेगर या सिरका लिख कर भेजिएगा, हम आपको उस रेसिपी का लिंक भी प्रोवाइड कर देंगे। बहुत ही कम पैसे में आप सफ़ेद सिरका बनाकर तैयार कर सकते हैं और उन्हें किस चीज़ में इस्तेमाल करते हैं ये भी डिटेल में बताया गया है। ये मीठी मिर्चों का अचार है। ये मिर्चें आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी। यदि आप सर्च में रेड चिलीज़ डालते हैं तो ये मिर्चें आपको ज़रूर मिल जाएंगी। इस चटपटी सी रेसिपी के साथ आपको यानी मिर्चों का अचार भी डाल सकते हैं। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगी है तो एक लाइक दीजिए और शेयर कीजिए इसे दोस्तों के साथ। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.